ब्यावर में प्राइमरी स्कूल की टीचर को फेरवेल देते समय बच्चे रोपड़े यहां 15 साल से पदिस्तत मैला सिक्चिका का तबादला दूसरे बिलेक में हो गया था सिक्चिका जब यहां से रिलीव हुई तो बच्चे लिपट कर रोने लगे यह देख वे भी अपनी आसू नहीं रोपए जिस सिक्चिका का ट्रांसपर हुआ उनका नाम लाजवती नागोरिया है वो पिछले 15 सालों से सुठालिया ब्लोक के ग्राम कोटरा में प्राइमरी स्कूल टीचर के रूप में पदिस्तत थी हाली में उनका ट्रांसपर ब्यावर ब्लोक के ग्राम चाटा में हो गया था सुमार को टीचर को इस्कूल में फेरवेल दिया जा रहा था बच्चों को जब पता चला कि उनकी टीचर यहां से कई ओड जा रही है तो वो उनसे लिपट कर रोने लगे बच्चों को रोता देख टीचर ने अपने आसू नहीं रोक सकी बच्चों को समझाते हुए इतना ही के बाई अच्छे से पढ़ना खूब तरक्की करना मंगलवार को इसका वीडियो सामने आया है बच्चों ने बताया कि मेडम अपने बच्चों की तरह हमारा ख्याल रखती थी पहले वेश उठालिया में रहती थी कुछ समय से ब्यावर में रह रही है बढ़ाई में कोई परेशानी होती थी तो मेडम से बेजी जग पूंच लेते थे स्कूल के दूसरे शिक्चक भी अच्चे हैं लेकिन मेडम की बात अलग थी मेडम पढ़ाने के साथ हमें गुमाने भी ले जाती थी पोदा रोपन को हो 15 अगस्त हो 26 जैनवरी स्कूल में होने वाले सभी सांस करती कारेकरों वो हमारी तैयारी कराती थी साथ ही में उसमें हमारे गरवालों को भी बुलाती थी मेडम के केने पर अब हम मन लगा कर पढ़ाई करेंगे